कुंज बिहारी श्री हरदास राधे राधे। आइए आज हम शुरू करते हैं अपना जन्माष्टमी का ब्लॉग। तो देखिए, सबसे पहले हमारी राधा रानी तैयार हो रही हैं और वो अपने नवीन वस्त्र जो है जन्माष्टमी के लिए धारण कर रही हैं। और राधा रानी के श्रृंगार के बाद ठाकुर जी का श्रृंगार होगा। और ये देखिए, ये राधा रानी को वस्त्र पहनाए जा रहे हैं। राधा रानी के लिए हम बहुत ही सुंदर सुंदर वस्त्र लेकर आए थे और उनका श्रृंगार का सामान भी बाज़ार से लेकर आए थे। अब की बार मेरे पास टाइम नहीं था थोड़ा सा, क्योंकि मेरी तबीयत ठीक नहीं चल रही है, तो इस वजह से हमने वस्त्र बाहर से ही लिए हैं, वरना मैं ज़्यादातर अपने आप ही बनाकर उनको पहनाती हूँ। और राधा रानी के श्रृंगार में आप ये देखिए, आज मैंने उनको पीले वस्त्र धारण करवाए हैं, क्योंकि जन्माष्टमी पे ठाकुर जी का जो रंग है वो पीला होता है, तो हम उन्हें पीले वस्त्र धारण करवाएंगे। और इसके बाद होगा हमारे ठाकुर जी का श्रृंगार। ये देखिए, राधा रानी तैयार हो गई हैं और अपना झूले में विराजमान होकर झूला झूल रही हैं। ये देखिए, और कितना सुंदर उनका स्वरूप आया है कि बस हम उनको देखकर बार बार मोहित होते हैं। उन्होंने काला टीका भी लगा दिया है। और अब हम कराएंगे कृष्ण जन्म। हमें कृष्ण जन्म कैसे कराना है कि एक हमें खीरा लेना है और उसको हमें अंदर से खोखला कर लेना है। ये देखिए, जैसे कि हम एक चकोर पीस काट रहे हैं और अंदर से हम खोखला कर रहे हैं, इस तरीके से हम कराएंगे कृष्ण जन्म। और ये देखिए, मैंने ठाकुर जी को खीरे में प्रवेश करा दिया है। जैसे कि हम बारह बजे जन्म होना होता है तो हमें चार पाँच बजे उनको खीरे में ये देखिए प्रवेश करा देना चाहिए इस तरीके से, और फूलों से फिर हमें उसको ढक देना चाहिए। ये देखिए, मैंने ऊपर से जो है उसे कवर कर दिया है और जो है इसमें फूलों से खीरे को मैंने ढक दिया है, क्योंकि कृष्ण जन्म में खीरे का बहुत महत्व होता है। और ये देखिए, जब कृष्ण जन्म हो जाता है तो उसके बाद हमें ठाकुर जी को बाहर निकालने के बाद एक सिक्का लेकर ये नाल काटनी होती है, इसको बोलते हैं नाल छेदन। ये देखिए, हम एक सिक्का लेकर जो है ये उसका डंठल काटते हैं खीरे का, इसको बोलते हैं ठाकुर जी का नाल छेदन। ये देखिए, और ये खीरा जो है, अगर किसी गर्भवती, किसी स्त्री को गर्भ ना ठहर रहा हो तो वो इस खीरे को अगर खा ले तो उसको गर्भ ठहर जाता है। तो इसलिए इस तरीके से हमने फिर ठाकुर जी को एक साफ थाली में बिठा दिया है, क्योंकि अब होगा ठाकुर जी का अभिषेक। ये देखिए, और सबसे पहले हम ठाकुर जी को एक साफ थाली में बिठाएंगे और उनके ऊपर सबसे पहले जल चढ़ाया जाएगा। ये देखिए, और उसके बाद हम चढ़ाएंगे दूध, क्योंकि अभिषेक करने का भी एक अपना ही तरीका होता है और इस तरीके से जैसे हमें आता है सिंपल तरीके से हम कर सकते हैं। सबसे पहले देखिए, हमने चढ़ाया दूध और उसके बाद हम चढ़ाएंगे दही। ये देखिए, धीरे धीरे करके उन पर एक एक चीज़ जो है चढ़ाई जाएगी और ठाकुर जी का अभिषेक होगा। और ये देखिए, ये चढ़ाया बूरा, ये देखिए, और उसके बाद हम चढ़ाएंगे गंगा जल और शहद। ये देखिए, अगर आप ठाकुर जी का इस तरीके से अभिषेक करते हैं जन्म के बाद तो ठाकुर जी बहुत प्रसन्न होते हैं अभिषेक से। और इस तरीके से हम उनका ऊपर दही, दूध, शहद, गंगा जल, और अगर गंगा जल की जगह आपको यमुना जल मिल जाए तो इससे ठाकुर जी यमुना जल से बहुत प्रसन्न होते हैं। तो अब हम इस ये चढ़ा रहे हैं उन पर दही, ये दही से ठाकुर जी का अभिषेक हो रहा है। और धीरे धीरे करके हम उन पर सब चीज़ें चढ़ाएंगे, शहद और गंगा जल चढ़ाकर हम ठाकुर जी को फिर स्नान करा देंगे। इस तरीके से हम ठाकुर जी का ये अभिषेक कर रहे हैं। और ये जो अभिषेक है बारह बजे के बाद रात को किया जाता है। जब ठाकुर जी का जन्म होता है उसके बाद ही ये अभिषेक किया जाता है। ये देखिए, अब हम ठाकुर जी पर दही चढ़ा रहे हैं और उसके बाद होगा फिर उनका स्नान। ये जो है ये ठाकुर जी का अभिषेक दही के बाद जो सारी चीज़ें होती हैं धीरे धीरे करके एक एक चीज़ को चढ़ाया जाता है और फिर ठाकुर जी को यमुना जल से स्नान कराया जाता है। ये देखिए, ठाकुर जी के ऊपर दही ये चढ़ चुका है और उसके बाद एक एक करके हम सारी चीज़ अभी शहद चढ़ाएंगे। ये देखिए, शहद चढ़ रहा है और इसको चढ़ाने के बाद हमें अच्छी तरह से उनके हाथों से नरम उंगलियों के सिर्फ पोरों से हमें, ये नहीं कि हमें उनको ज़ोर से रगड़ना है, सिर्फ उंगलियों के पोरों से हमें रगड़ना है, जैसे कि एक छोटे पैदा हुए बच्चे को हम जो है स्नान कराते हैं। ये देखिए, ऐसे उंगलियों के पोरों से हमें उन्हें साफ़ करना है। ये देखिए, अभिषेक के टाइम पर बिल्कुल उंगलियों के पोरों से हल्का हल्का उनको जो है साफ़ करना है और उसके बाद फिर हमें उन्हें जल से स्नान कराना है। ये देखिए, जैसे कि हम उन्हें जल से स्नान करा रहे हैं और ठाकुर जी जल से स्नान करने के बाद उन्हें एक साफ स्वच्छ कपड़ा लेकर पोंछना है और उसके बाद उनको बिठाना है झूले में और उसके बाद हमें बजानी है थाली, जैसे कि थाली बजाई जाती है। और इसके बाद हमें ठाकुर जी को झूले में बिठाना है और ये देखिए, उन्हें झूला झुलाना है ठाकुर जी को। और ये गुब्बारे फोड़े जा रहे हैं ठाकुर जी के बर्थडे के उपलक्ष्य में। ये इस तरीके से झूले में बिठाकर उनको और झूला झुलाना है और फिर हमें ठाकुर जी की नज़र उतारनी है। ये देखिए, और अब कटेगा ठाकुर जी का केक। ये देखिए, हमारे लाला जो हैं पहले केक के पास विराजमान होंगे और छोटे वाले लाला जो हैं वो गोदी में आ जाएंगे और गोदी में ही उनसे केक कटवाया जाएगा। ये देखिए, पहले उनसे झूला झुलाया जा रहा है और उसके बाद जन्म होने के तुरंत बाद ही झूला झुलाया जाता है और फिर हम ठाकुर जी को झूले में बिठाकर ये देखें बधाइयाँ बोलते हैं और फिर हम बांके बिहारी जी को भोग लगाते हैं। बांके बिहारी जी को भोग लगाने के बाद में आरती होगी। ये देखिए, ठाकुर जी की आरती बाल कृष्ण की जो आरती है वो गाई जाती है इस समय। आरती बाल कृष्ण की कीजिए, जो ये आरती है ये इस समय ही गाई जाती है, क्योंकि जन्माष्टमी पर बाल कृष्ण का जन्म हुआ है तो बाल कृष्ण की ही आरती गाई जाती है। नहीं तो कई बार लोग जो है ठाकुर जी की आरती गाते हैं, इस समय बाल कृष्ण की ही आरती जो है वो गाई जाती है। और ये देखिए पूरा जन्माष्टमी सेलिब्रेशन का जो हमारा प्यारा सा सेटअप है। और ये आरती आरती बाल कृष्ण की कीजिए, अपनो जन्म सफल कर लीजिए। तो ये वो आरती जो है ये बाल कृष्ण की गाई जा रही है, ये देखिए। और ठाकुर जी की जो आरती है उसमें सब लोग सम्मिलित होते हैं। ठाकुर जी का जन्म जो है रात को बारह बजे हुआ था और कंस के कारागार में हुआ था, तो इसलिए जो है उनको ले जाकर गोकुल में ले जाकर वहाँ पर उनके पिताजी वासुदेव जी ले गए थे और फिर अगले दिन जो है वो नंदोत्सव हुआ था। तो जो उत्सव है वो अगले दिन होता है नंदोत्सव में। इस बार जो जन्माष्टमी है छब्बीस और सत्ताईस दोनों तारीखों की है। छब्बीस तारीख को तो लोग मना रहे हैं, पर सत्ताईस तारीख को बांके बिहारी मंदिर में जो है जन्माष्टमी मनाई गई है, क्योंकि वो उदयकाल के हिसाब से मनाई है उन्होंने। और अब हमारे ठाकुर जी काटेंगे अपना प्यारा सा केक। ये देखिए हमारे छोटे लड्डू तो आ गए हैं जल्दी से, और अब जो बड़े वाले हैं वो भी आ रहे हैं और अब उनका ये बर्थडे केक कटेगा और उनका बर्थडे सेलिब्रेशन होगा। ये देखिए हमारे लड्डू जी आकर विराजमान हो गए हैं और छोटे लड्डू गोपाल जी साथ में बैठ गए हैं और अब ये उनका जो है केक कटेगा। ये देखिए तो happy birthday to Kanhaiya, happy birthday to you. तो ये इस तरीके से ठाकुर जी का केक कटा है। और ये देखिए जो केक है ये एगलेस होता है। मैंने दो तरह के केक बनाए हैं, एक तो घर में ही बनाया था क्योंकि मावे से और उससे बनाया था, क्योंकि ठाकुर जी को कभी-कभी हम वैसा भोग भी नहीं लगा सकते, तो वो बनाया था। और एक जो ये केक है ये एगलेस है, ये एगलेस दुकान से ही मंगवाया था, वो ठाकुर जी के लिए केक मंगाया था, क्योंकि ठाकुर जी तो हमारे छोटे से लाला हैं, तो उनको अपना जन्मदिन जो है सेलिब्रेट करना केक से बहुत अच्छा लगता है। तो हमने उनका बहुत सुंदर सा केक सजाया था और उसके ऊपर छोटे-छोटे से जो उनके स्टिकर्स थे कृष्णा बने हुए, वो उस केक के ऊपर लगाए थे, जो बहुत ही प्यारे लग रहे थे। तो ये देखिए अब हमारे लाला का केक कट चुका है और उसके बाद जो है ठाकुर जी वापस अपने झूले में विराजमान हो गए हैं। ये देखिए, और अब ठाकुर जी के मुंह पर केक लगाया जा रहा है, राधा रानी के मुंह पर भी केक लगाया जा रहा है। ये देखिए हमारे ठाकुर जी कितने प्रसन्न हैं अपने जन्मदिन पर। और ये हमारी लाडो सुंदर सी, और ये हमारे जुगल सरकार जो हैं ये भी, इनके भी, इनको भी केक खिलाया जा रहा है। ये देखिए, और बहुत ही अच्छा लगा जन्माष्टमी का सेलिब्रेशन करने पर, क्योंकि पर मेरी तबीयत बहुत ख़राब थी तो मैं पिछले साल तो जन्माष्टमी का सेलिब्रेशन कर ही नहीं पाई थी, पर ठाकुर जी की इच्छा है, जैसा वो चाहते हैं वैसा ही होगा। तो ये जो हमारा जन्माष्टमी का पूजन था, इसका ब्लॉग हमने बनाया है और जैसा भी हमसे बन पाया वैसा ही बनाया है, क्योंकि मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं चल रही है, पूरे एक डेढ़ साल हो गया, उस वजह से मेरी तबीयत ज़्यादा ख़राब चल रही है और मुझे थोड़ा सा बोलने में भी दिक्कत आ रही है, पर जैसे तैसे हमने ठाकुर जी का जन्मदिन तो मनाया ही है, क्योंकि ठाकुर जी के बगैर हम कुछ। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।